तो आज हम बात करने वाले हैं, अगर आपको अपना करियर वेब डिज़ाइनिंग या वेबसाइट Development में करना है तो कैसे आप कर सकते हैं, तो इसी के ऊपर आज का वीडियो होने वाला है। तो welcome back to my YouTube channel, मेरा नाम है अनीश सिन्हा और आप देख रहे हैं हैशटैग Window. तो गाइस आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। तो आज हम बात कर रहे हैं कि अगर आपको अपनी, अपना जो करियर है वो स्टार्ट कर रहे हैं और सोच रहे हैं कि मैं, मेरे को, अ, ऐसा एक करियर चूज़ करना है जिसमें आगे जाके अच्छा फ्यूचर हो और ढेरों पैसे कमा सकें, तो वेब डिज़ाइनिंग उ-, उसमें से एक है। वेब डिज़ाइनिंग की रिक्वायरमेंट हमेशा बनी हुई रहती है और लोग चाहते हैं कि अपनी वेबसाइट बनाएं। हर कोई अपनी एक मतलब कि इंडिविजुअल वेबसाइट चाहता है जिसके थ्रू अपनी ब्रांडिंग कर सके, अपने प्रोडक्ट को आगे प्रमोट कर सके, अपने सर्विसेज को लो, लोगों तक पहुंचा सके। तो इसके लिए वेब डिज़ाइनिंग एक मतलब एक जो जॉब है ये हमेशा मार्केट में इसकी रिक्वायरमेंट बनी हुई रहती है और कई लोग हैं जो इसमें अपना करियर ब-, मतलब काम कर रहे हैं और बहुत ही अच्छा कर रहे हैं और बहुत मोटा पैसा कमा रहे हैं। तो आप सोच रहे होंगे कि आखिर कितना पैसा कमा लेते होंगे एक वेब डिज़ाइनर, तो आराम से 25 से 30 लाख रुपए एनुअली ये लोग कमा लेते हैं। मतलब महीने के कुछ ना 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 करते हुए हुए भी 2 से 2.5 लाख रुपए आप नॉर्मली कमा सकते हैं एज ए एक्सपीरियंस। समझ लीजिए आपको 7 से 10 साल का एक्सपीरियंस अगर डिजिटल मार्केट सॉरी आपको वेबसाइट डिज़ाइनिंग में अगर हो चुका है तो आप एक अच्छा पैसा कमा सकते हैं, क्योंकि धीरे-धीरे करते करते आपको नई-नई चीज़ें और नए-नए सॉफ्टवेयर्स आपको सीखने पड़ते हैं, तब जाके ये इतना पैसा आप कमा सकते हैं। आप अगर अपना करियर स्टार्ट करना चाहते हैं एज ए फ्रेशर हैं और सोच रहे हैं कि मेरे को वेबसाइट डिज़ाइनिंग में ही अपना करियर बनाना है और एक अच्छा पैसा अर्न करना है, तो जो सबसे पहला जो करना है वो एक अच्छा सा इंस्टीट्यूट सर्च करिए अपने नियर बाई। जैसा मैं आपको हमेशा बोलता हूँ, लोकल ही इंस्टीट्यूट आप ज्वाइन कीजिए। ज़रूरी नहीं है कि आप कोई हाई फाई इंस्टीट्यूट ज्वाइन करें और वहाँ से करें। नॉर्मल ग्रेजुएशन कर सकते हैं तो वो, वो कर लीजिए, अगर नहीं तो अगर आप इंजीनियरिंग कर सकते हैं कंप्यूटर साइंस में तो और ज़्यादा बेटर रहता है। तो आपने अपना क-, करियर मतलब समझ लीजिए अपना ग्रेजुएशन कर लिया है, उसके बाद आप कहीं से कंप्यूटर कोर्स कर लीजिए, वेबसाइट डिज़ाइनिंग का कोर्स कर लीजिए। और वेबसाइट डिज़ाइनिंग में भी आपको जो स्टार्टिंग होता है वो सिंपल एच टी एम एल से स्टार्ट होता है। एच टी एम एल आपको सीख-, सीखना होता है, सी एस एस सीखना होता है, जावा स्क्रिप्ट सीखना होता है। इस तरह की जो छोटे मोटे जो सॉफ्टवेयर्स है, जो लैंग्वेजेस हैं, वो आपको सीखने पड़ते हैं और उसी से आपका जो वेबसाइट Development का जो करियर है वो स्टार्ट होता है। अगर आप सोचेंगे कि एक बहुत ही भारी भरकम सॉफ्टवेयर मैं लैंग्वेज सीख लेता हूँ और उसके बाद मैं अपना करियर स्टार्ट करूँगा, तो वैसा नहीं चलता है। आपको छोटे-छोटे जो लैंग्वेजेस हैं वो सीख के वेबसाइट Development आपको स्टार्ट कीजिए और आपका करियर धीरे-धीरे ग्राफ जो है ऊपर की तरफ बढ़ने लगेगा।
अगर एज अ ट्रेनी आपको ज्वाइन करने का मौका मिलता है किसी कंपनी में कि आप एज अ ट्रेनी काम कर सकते हैं और लाइव प्रोजेक्ट्स पर काम कर सकते हैं, तो भाई बिल्कुल आंख बंद करके ज्वाइन कर लीजिए। तीन महीने छः महीने अगर भी अगर आपने वहाँ पर काम कर लिया अच्छे से और नॉलेज हो गया, तो जो आपका पैकेज, जो फर्स्ट पैकेज होगा वो ढाई लाख रुपए का आराम से आपको लग जाता है एनुअली। मतलब अठारह बीस हज़ार रुपये आप इजीली कमा सकते हैं सॉफ्टवेयर Development के फील्ड में। और उसके बाद आपका जो करियर ग्राफ है वो ऊपर की तरफ बढ़ता है। देखिए, एक अच्छा Salary पाने के लिए वेबसाइट Development में आपको कुछ दिनों तक, मतलब कुछ सालों तक आपको उस फील्ड में काम करके प्रॉब्लम सॉल्विंग और डिज़ाइनिंग और नई नई चीज़ें जो हैं वो चीज़ें आपको सीखनी पड़ेगी। मतलब आप जैसे जैसे आप काम करते हो, वेबसाइट डिज़ाइनिंग करते हो, तो नई नई चीज़ें आप अपने वेबसाइट में इम्प्लीमेंट करते हो। क्योंकि जब भी आप ना किसी इंटरव्यू में देने के लिए जाते हो तो वहाँ पूछते हैं कि लास्ट वेबसाइट आपने कौन सा डिज़ाइन किया था जो कि आपको लगता है कि बहुत ही अच्छा किया है आपने, तो वो चीज़ें आपको वहाँ दिखानी पड़ती है कि हाँ ये वेबसाइट मैंने डिज़ाइन किया है। तो उन्होंने उसी से रिलेटेड क्वेश्चंस आपसे पूछना चालू करेंगे। हो सकता है आपको Practical भी करवाएं, मैक्सिमम जगह Practical करवा के भी देखते हैं कि आप कितनी जल्दी इसे बना के दे, दे देते हैं, या फिर आपको एक टास्क दी जाती है कि ये चीज़ें हैं और ये डिज़ाइन है और इस डिज़ाइन को आपको एच टी एम एल में डिज़ाइन करके हमें देना है, तो वो आपको करके देना पड़ता है। तो ये सारी चीज़ें जो ना लगातार इंटरव्यूज़ में या फिर पूछे जाते हैं, जिससे आप आगे अपना करियर स्टार्ट कर सकते हैं। बात करते हैं कि आखिर कहाँ से सीखना चाहिए, ऑनलाइन सीखना चाहिए या फिर फिजिकली जाके आपको सीखना चाहिए। तो देखिए, दोनों ऑप्शन आपके पास खुला हुआ है। ऑनलाइन में भी अच्छे अच्छे कोर्सेज हैं जहाँ आप जाके उनसे आप जाके वहाँ सीख सकते हैं। उडेमी है और भी बहुत सारे हैं, आप कहीं से भी सीख सकते हैं, कोई मैं नाम नहीं ले रहा। और अगर आपके नियर बाई कोई इंस्टीट्यूट है, अगर आपको लगता है कि ऑनलाइन में प्रॉब्लम सॉल्विंग आपकी नहीं हो सकती है, तो आप कोशिश कीजिए जाके फिजिकली जाके वहाँ पर बैठ के कंप्यूटर पर सीखना स्टार्ट कर दीजिए। देखिए, ये इस कर, ये जो करियर है ना, ये बहुत ही बूम पर है, हमें हमेशा ही इसकी रिक्वायरमेंट बनी हुई रहती है और हमेशा हायरिंग चलती रहती है। और आप जितनी जल्दी जल्दी जितना ज़्यादा लैंग्वेजेस आप सीख लेते हैं, जितने सॉफ्टवेयर्स को आप लर्न कर लेते हैं और उसकी इम्प्लीमेंटेशन अपने कहीं ना कहीं प्रोजेक्ट्स में करते रहते हैं, तो आपका जो ग्रोथ है ना वो बहुत ही स्पीड से होता है। समझ लीजिए कि जै-, जैसे आपकी जो आपका जो एक्सपीरियंस है ना वो तीन से चार साल का होता है, उसके बाद जो आपकी Salary ग्रो होनी स्टार्ट होती है उसका कोई अंदाज़ा नहीं है आपको। क्योंकि कई सारे मेरे फ्रेंड्स हैं जिनकी Salary मतलब सिंपल चार से पाँच साल का एक्सपीरियंस हुआ है, उनकी Salary अठारह से सोलह लाख के पैकेज के में आराम से आपका लग जाता है और लगा है उनका। और फिर धीरे धीरे करके ग्राफ ऊपर की तरफ बढ़ता रहता है, एक दो जंप लेते हैं ये लोग जितने भी website Development वाले हैं, और बहुत ही अच्छा पैकेज लग जाता है। तो इसमें आप अपना करियर बना सकते हैं वेबसाइट डिज़ाइनिंग में, website Development में बहुत ही मोटा कमाई है या इसमें। पहले फिर से बता रहा हूँ, आप अपना खुद का काम भी स्टार्ट कर सकते हैं जिसमें आप काम ले लेके वेबसाइट डिज़ाइन करके उनको दे सकते हैं। अब ये वन टाइम काम नहीं होता है, ये लगातार इसमें एक तरह से आप बोल सकते हो कि वेबसाइट में अक्सर कुछ ना कुछ चेंजेस करवाते रहते हैं लोग, तो आप मेंटेनेंस चार्ज भी कर सकते हैं। जैसे कि हम आप समझ लीजिए कि पाँच हज़ार रुपये महीने का आप मेंटेनेंस चार्ज उनसे ले सकते हैं और लगातार वो जो भी छोटे मोटे चेंजेस हैं वो, वो करते रह करते रहोगे आप और उसकी आप मंथली आप उससे चार्ज कर सकते हो। आपका जितना टाइम लग रहा है उस टाइम के हिसाब से भी चार्ज कर सकते हो। कई लोग ऐसे करते हैं कि समझ लीजिए उन्होंने जो क्लाइंट ने कुछ चेंजेस भेजे, उस क्लाइंट का चेंजेस के हिसाब से उन्होंने बता दिया कि इस काम के लिए करीबन दो दिन लग जाएगा मुझे, दो दिन का आप अपना जो बिल है वो उनको दे सकते हो कि हाँ इतने का बिल लगेगा। ये बात कर रहा हूँ फ्रीलांसिंग में, आप कहीं से प्रोजेक्ट उठाते हैं तब वो आप वैसे बिलिंग करते हो और वैसे आप पैसा इसमें अच्छा भी कमा सकते हो बाहर सोर्स से, जॉब के अलावा भी। आपको इसमें इंटरनेट का नॉलेज बहुत अच्छा होना ज़रूरी है, क्योंकि आप सर्च करेंगे कोड वगैरह आपको ऑनलाइन मिल जाता है, उसमें बस आपको चेंजेस करने होते हैं। तो थोड़ा सा इंटरनेट पर भी आपका हाथ अच्छा होना चाहिए, कीबोर्ड से आपको अच्छे खासे वाकिफ़ होना चाहिए, शॉर्टकट कीज़ वगैरह अगर मालूम होता है तो बहुत तेज़ी से हाथ चलता है और ये एक बहुत अच्छा कॉन्फिडेंस देता है सामने वाले को। इंटरव्यूअर भी को भी देखता है कि हाँ बंदा ये काम करता है, तभी इसका कीबोर्ड पर हाथ इतना फटाफट चलता रहता है। तो ये सारी चीज़ें हैं, आप अगर अपना website Development और करियर चाल चार चाह रहे हैं तो ये चीज़ें बिल्कुल आप कर सकते हैं। एक अच्छा आपको Salary हाइक यहाँ पर मिलता है। तो आज के लिए बस इतना रखते हैं, फिर मिलेंगे बहुत ही जल्दी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए टेक केयर, नमस्कार।